हेलो गाइज, आप देख रहे हैं YG Law और मैं हूं वाईजी, और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे vested interest और contingent interest. Vested वर्ड का मतलब होता है बिस्टोड, मतलब दे दिया है, तो इंटरेस्ट दे दिया है। कंटिंजेंट का मतलब होता है डिपेंडेंट अपॉन चांस, मतलब अभी इंटरेस्ट मिला नहीं है, शायद मिल जाए शायद ना मिले, चांस की बात है। Vested interest की अगर बात करें तो एक एग्जांपल लो कि मान लो ए बी के फेवर में एक प्रॉपर्टी ट्रांसफर करता है और बोलता है कि प्रॉपर्टी तेरे को ट्रांसफर हो जाएगी अगले साल की 3 मार्च को, ठीक है। तो अगले साल की 3 मार्च की डेट आनी है, आनी ही आनी है, पक्का आएगी, हो ही नहीं सकता है कि नहीं आए। 100% श्योरिटी है कि अगले साल की 3 मार्च की डेट आएगी ही आएगी। तो फ्यूचर में एक इवेंट है जो पक्का श्योर है कि होगा ही होगा। तो यहाँ पे इस केस में अगर पक्का श्योर है कि फ्यूचर का एक इवेंट होगा ही होगा और उस 100% श्योर इवेंट पे आपका प्रॉपर्टी में जो इंटरेस्ट है वो डिपेंडेंट है, तो आपके अंदर क्रिएट होगा एक vested interest उस प्रॉपर्टी को लेके। तो ये तो हो गया vested interest, जब आपका इंटरेस्ट ऐसी चीज पे डिपेंडेंट हो जो 100% होगी ही होगी। अब मान लो वही एग्जाम्पल लो, ए बी के फेवर में प्रॉपर्टी देता है और बोलता है कि तेरे को ये प्रॉपर्टी मिल जाएगी अगर इंडिया अगले साल वर्ल्ड कप में जीत जाएगी तो। तो यहाँ पे इंडिया अगले साल वर्ल्ड कप में जीत जाएगी, ये पक्का श्योर है क्या? 100% होगा ही होगा क्या? नहीं, पता नहीं अपने को, शायद जीत जाए शायद हार जाए। तो बी को प्रॉपर्टी मिलेगी कि नहीं मिलेगी वो डिपेंडेंट है एक चांस पे। तो अगर इंडिया जीत गई तो उसको प्रॉपर्टी मिल जाएगी, अगर नहीं जीती तो उसको नहीं मिलेगी। तो बी को प्रॉपर्टी मिलेगी या नहीं मिलेगी ये बेस्ड है कंटिजेंसी पे। तो बी का जो उस प्रॉपर्टी में इंटरेस्ट है वो है contingent interest है। काफ़ी लोग सोचते हैं कि contingent interest लिखा है तो ये टाइप ऑफ इंटरेस्ट होता है। Contingent interest कोई इंटरेस्ट नहीं है। Contingent interest एक कॉन्सेप्ट है जो अपने को बताता है कि जो इंटरेस्ट है वो कंटिंजेंट है, वो एक कंटिजेंसी पे बेस्ड है, वो एक चांस पे बेस्ड है। जिसका मतलब ये नहीं है कि कोई स्पेसिफिक तरह का इंटरेस्ट है, वो बस इतना बता रहा है कि भैया इंटरेस्ट शायद मिल जाए शायद ना मिले, अगर कंटिजेंसी हो गई तो मिल जाएगा, अगर नहीं हुई तो नहीं मिलेगा। लेकिन vested interest श्योर शॉट है कि हाँ भाई मिलेगा ही मिलेगा, भले अभी नहीं मिला फ्यूचर में मिलेगा, लेकिन फ्यूचर में जिस इवेंट के बेसिस पे मिलेगा वो इवेंट 100% होगा। अगले साल 3 मार्च की डेट आएगी ही आएगी, अगले साल इंडिया वर्ल्ड कप में जीते ना जीते पक्का नहीं है। तो ये एक बेसिक फंडामेंटल कॉन्सेप्चुअल डिफरेंस है। अब अपन सेक्शन नंबर देखते हैं, उससे पहले मेरा लोगो देखो, क्योंकि मेरा वीडियो देख रहे हो तो लोगो दिखाऊंगा। तो मोटा मोटा तो अपन ने पढ़ लिया, अगर 4 नंबर का 3 नंबर का क्वेश्चन आएगा तो, तो आप लिख दोगे डिफरेंस, लेकिन अगर ज़्यादा नंबर का क्वेश्चन आया, 15 नंबर का क्वेश्चन आ गया तो क्या करोगे? तो उसके लिए पढ़ रहे हैं ना गाइस, अभी ये पढ़ते हैं। Vested interest की अगर बात करें तो Section 19 में vested interest दिया हुआ है। इसकी ऑफिशियल डेफिनेशन ऐसी है कुछ, मतलब थोड़ी मॉडिफाई करी मैंने ईजी करने के लिए।
लेकिन ऐसी है। Interest created in favour of a person without specifying the time and term when it is to take effect. तो पहली चीज हो गई without specifying the time and term when it is to take effect और on the happening of a certain event which must happen. तो भाई जो सेकंड वाली चीज़ है on the happening of a certain event which must happen, इसका एग्जांपल तो दे दिया कि अगले साल की 3 मार्च को तेरा इंटरेस्ट एक्टिवेट हो जाएगा, तो अगले साल की 3 मार्च आनी आनी है, विच मस्ट हैपन। लेकिन ऐसी क्या सिचुएशन है जिसमें अपने को पता नहीं है कि टाइम और टर्म कि कब होगी वो चीज़, लेकिन ये पता है कि वो होगी ही होगी, 100% श्योरिटी की वो होगी। इसका एग्जाम्पल लो, ए है, ए बी के फेवर में लाइफ इंटरेस्ट क्रिएट करता है, ठीक है, कि जब तक बी जिंदा रहेगा जब तक प्रॉपर्टी उसके पास रहेगी और उसके बाद सी के पास चली जाएगी। तो यहाँ पे बी कब मरेगा अपने को थोड़ी ना पता है, ना टाइम पता है ना टर्म पता है, कुछ नहीं पता कि भैया कितने टाइम बाद मरेगा ये। लेकिन क्या बी मरेगा? पक्का श्योर बात है। देखो आज तक तो ह्यूमन हिस्ट्री में अमर लोग हुए नहीं है, तो बी पक्का मरेगा ये तो श्योर है, लेकिन अपने को पता नहीं है कब मरेगा। लेकिन जब भी मरेगा तब सी के पास वो प्रॉपर्टी आ जाएगी। तो सी के फेवर में यहाँ पे क्या है, vested interest है। तो vested interest की एक ही चीज़ है, आपको एक ही चीज़ दिमाग में रखनी है कि Vested है कि नहीं, वो ये देख लो कि ऐसी चीज़ होनी चाहिए विच मस्ट हैपन। जो आपको इंटरेस्ट मिलने वाला है वो ऐसी चीज़ पे डिपेंडेंट है विच मस्ट हैपन, होनी ही होनी चाहिए वो, मतलब 100% श्योरिटी है कि वो होगी। Section 19 में एक्सप्लेनेशन पार्ट में कुछ चीज़ें दी है जिसमें स्पेसिफाई कर दिया है, पहले ही क्लैरिफाई कर दिया है कि भैया ये सारी चीज़ों की वजह से vested interest अफेक्ट नहीं होगा। तो वो कौन कौन सी चीज़ें हैं? सबसे पहला, a prior interest in someone else's favour. यहाँ पे प्रायर इंटरेस्ट बी के फेवर में क्रिएट किया है, लेकिन वो लिमिटेड इंटरेस्ट है, लाइफ इंटरेस्ट ही है। तो प्रायर इंटरेस्ट क्रिएट कर दिया इसके फेवर में, इसका मतलब ये नहीं है कि सी के पास Vested नहीं है, सी के पास ही है vested interest. वो जो प्रॉपर्टी है उसमें जो इंटरेस्ट है वो सी को बिस्टो कर दिया गया है, बस बीच में थोड़ा सा डिले कर दिया। वो डिले क्या है, बी का लाइफ टाइम वो डिले है, जब तक बी जिंदा रहेगा जब तक वो डिलेड रहेगा, लेकिन अल्टीमेटली उसी को मिलना है। तो वो vested interest ही होगा सी के फेवर में। बी के पास जब प्रॉपर्टी होगी तब भी सी का vested interest होगा उस प्रॉपर्टी में। Second point, postponement of right to enjoyment and accumulation of income until the time of enjoyment arrives. मान लो ए बी को एक प्रॉपर्टी ट्रांसफर करता है, लेकिन बोलता है कि तू इसको एंजॉय नहीं कर सकता जब तक तू 25 साल का नहीं हो जाता, और 25 साल का जब तक तू नहीं होगा जब तक इस प्रॉपर्टी की सारी इनकम सी के पास जाएगी। तो सिर्फ ये कंडीशन क्रिएट कर दी कि 25 साल तक इसका जो इंटरेस्ट है वो डिले हो रहा है, इसका राइट ऑफ एंजॉयमेंट डिले हो रहा है उस प्रॉपर्टी पे। इसका मतलब ये नहीं कि इसका उस प्रॉपर्टी में vested interest नहीं है, vested interest ही होगा वो, उसको अपन contingent interest अज्यूम नहीं करेंगे। क्यों? अगर बी पहले भी मर जाता है 25 साल से तो भी बी के रिप्रेजेंटेटिव को वो राइट ट्रांसफर हो जाएगा, उसका जो vested interest है वो उसके आयर्स और सक्सेसर्स को मिल जाएगा। तीसरी चीज, कंडीशनल लिमिटेशन। मान लो ए बी के फेवर में प्रॉपर्टी दे रहा है, लेकिन एक कंडीशनल लिमिटेशन लगा दे रहा है। कंडीशनल लिमिटेशन क्या है कि बी को प्रॉपर्टी मिल गई है, बी ओनर है प्रॉपर्टी का, उसके पास ट्रांसफर हो गई है, लेकिन इन केस कोई एक कंडीशन है जो बी ने फुलफिल नहीं करी। इस केस में मान लो ए ने बी पे कंडीशन लगा दी कि भाई अगर तूने 35 की उम्र तक शादी नहीं करी तो ये प्रॉपर्टी डी को चली जाएगी। तो यहाँ पे डी के पास क्या है, डी के पास Contingent Interest है। क्यों? क्योंकि अपने को पता थोड़ी ना बी शादी करेगा कि नहीं करेगा, श्योर शॉट गारंटी नहीं है। प्रॉपर्टी बी को ऑलरेडी मिल चुकी है, डी को प्रॉपर्टी मिलेगी कि नहीं मिलेगी ये डिपेंडेंट है कि बी शादी करेगा 35 से पहले कि नहीं करेगा। तो ये बी की प्रॉपर्टी का जो हक है उस पर एक कंडीशनल लिमिटेशन है, प्रॉपर्टी उसी की है लेकिन बी के ऊपर एक लिमिटेशन है कि तेरे को 35 से पहले पहले शादी करनी है। अगर बी ने शादी नहीं करी तो डी का Contingent Interest कंटिंजेंट नहीं रहेगा, डी को प्रॉपर्टी मिल जाएगी। तो ये है Section 19, काफ़ी सिंपल सा है कि vested interest होता क्या है और कौन सी तीन चीज़ें हैं जिससे vested interest अफेक्ट नहीं होता। ये सब सेक्शन में bare act में ही दे रखा है। उसके बाद Section 20 बात करता है when unborn person acquires vested interest on transfer for his benefit. ये वाला सेक्शन वो सिचुएशन डिस्क्राइब करता है जब आप अनबॉर्न के फेवर में एक इंटरेस्ट क्रिएट करते हो, आप अनबॉर्न को ट्रांसफर कर रहे हो प्रॉपर्टी, लेकिन आप डायरेक्टली तो कर नहीं सकते, तो अनबॉर्न को कब vested interest मिलेगा एग्जैक्टली। तो जैसे सिचुएशन लो कि ए है, ए को किसी अनबॉर्न के फेवर में प्रॉपर्टी ट्रांसफर करनी है, तो वो डायरेक्टली कर नहीं सकता, वो अनबॉर्न के फादर के फेवर में लाइफ इंटरेस्ट क्रिएट कर देता है। मान लो अनबॉर्न का फादर है बी, तो बी का जो बच्चा पैदा होगा उसको एब्सोल्यूट इंटरेस्ट मिलना है प्रॉपर्टी में। लेकिन क्या बी का बच्चा होगा, ये ऐसी सिचुएशन है जो 100% होगी ही होगी? नहीं है, बच्चा हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। तो क्या अभी अनबॉर्न के पास vested interest है? नहीं है। अभी जो यहाँ पे अनबॉर्न है उसके पास एक Contingent Interest है। तो Section 20 अपने को बता रहा है कि कब इस अनबॉर्न को vested interest मिलेगा। तो Section 20 सिंपल सी बात बताता है कि अनबॉर्न जैसे ही पैदा हो जाता है ना, वैसे ही उसको vested interest मिल जाएगा। तो जैसे ही अनबॉर्न पैदा हुआ उसका Contingent Interest कन्वर्ट होकर vested interest में ट्रांसफॉर्म हो गया है। तो ये हो गया अपना vested interest. अब अपन बात करते हैं Contingent Interest की। Contingent Interest की अगर डेफिनेशन की बात करें तो Section 21 में दी हुई है। 21 बोलता है interest created in favour of a person which will take effect only on the happening of a specified uncertain event which may or may not happen. इसका एग्जांपल मैं वीडियो के स्टार्टिंग में आपको दे चुका हूँ कि इंडिया वर्ल्ड कप जीतेगी तो तेरे को प्रॉपर्टी मिल जाएगी, अब इंडिया मे विन और इंडिया मे नॉट विन, तो कंटिंजेंट है, वो सिचुएशन श्योर शॉट नहीं है कि होगी ही होगी। जैसे ही वो कंटिजेंसी फुलफिल हो जाती है वैसे ही वो Contingent Interest vested interest बन जाता है। जैसे पिछले एग्जाम्पल ने ए ने बी के फेवर में लाइफ इंटरेस्ट क्रिएट करा और बोला कि बी का जो बच्चा पैदा होगा अनबॉर्न, वो जैसे ही पैदा होगा उसको vested interest मिल जाएगा। तो जब तक अनबॉर्न पैदा नहीं हो रहा तब तक उसके पास क्या है, Contingent Interest. जैसे ही वो पैदा हो जाता है Contingent Interest ट्रांसफॉर्म होकर vested interest बन जाता है। लेकिन जब तक ये vested interest नहीं बनता, जब तक ये सिर्फ एक प्रॉमिस होती है, contingent interest become vested interest on happening not happening of the uncertain event, it is merely a promise of interest on fulfilment of the condition. मतलब जब तक अनबॉर्न पैदा नहीं हो जाता, जब तक अनबॉर्न के पास कुछ नहीं है, अनबॉर्न के पास एक चांस है प्रॉपर्टी आने का, वो जैसे ही पैदा हो जाएगा उसने कंटिजेंसी फुलफिल कर दी, वैसे ही उसका vested interest होगा, उससे पहले नहीं होगा। तो इसीलिए Contingent Interest एक टाइप ऑफ इंटरेस्ट नहीं होता। Contingent Interest सिर्फ ये बता रहा है कि आपके पास एक चांस है कि इंटरेस्ट आपके पास आ सकता है, you may get the property और you may not get the property. इसके बाद तीन सेक्शन है 22, 23, 24, वो तीन सिचुएशंस बताते हैं। सबसे पहला है 22, transfer to members of a class who attain a particular age. मान लो ए ने प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी है बी, सी, डी और ई को, और कंटिजेंसी रखी कि जैसे ही 18 साल के हो जाएंगे वैसे ही इनमें vested interest हो जाएगा। तो सेक्शन 22 बोलता है कि ज़रूरी नहीं है कि चारों 18 साल के होंगे तभी एकदम से इन चारों में vested interest आ जाएगा, कि चारों 18 साल वाली कंडीशन फुलफिल कर देंगे तो चारों में vested interest आएगा। सेक्शन 22 बोलता है कि जैसे मान लो बी 18 साल का हो गया, बाकी तीनों नहीं हुए, तो बी को vested interest मिल जाएगा। उसके थोड़े दिन बाद डी 18 साल का हो गया तो डी को vested interest मिल जाएगा, बाकी दोनों को नहीं मिलेगा। उसके बाद मान लो ई मर गया और सी भी 18 की जो कंडीशन है वो क्वालिफाई कर जाता है, तो इन तीनों में vested interest हो जाएगा और ई आउट हो जाएगा, क्योंकि ये तो मर गया ना, आउट ही होना है। तो सेक्शन 22 बोलता है कि अगर आप एक क्लास को बोल रहे हो कि भाई एक पर्टिकुलर एज पे तुम्हें vested interest होगा, तो उस क्लास का हर मेंबर जैसे जैसे उस एज का होता जाएगा वैसे वैसे उसको vested interest मिलता जाएगा। उसके बाद सेक्शन 23 बात करता है transfer contingent on happening of a specified uncertain event. तो ये ऐसी सिचुएशन बता रहा है कि मान लो ए है, ए ने बी के फेवर में लाइफ इंटरेस्ट क्रिएट किया और फिर उसके बाद अल्टीमेटली प्रॉपर्टी सी के पास जानी है और अनसर्टेन इवेंट पे बेस्ड है। वो अनसर्टेन इवेंट अपन मान लेते हैं कि सी अगर ग्रेजुएशन कंप्लीट करेगा तो ही उसको प्रॉपर्टी मिलेगी। तो ये वाला सेक्शन, सेक्शन 23 बोलता है कि सी को ग्रेजुएशन बी के मरने से पहले करनी पड़ेगी। जो कंटिजेंसी है that has to be fulfilled before the prior interest ceases. B का प्रायर इंटरेस्ट लाइफ इंटरेस्ट है। लाइफ इंटरेस्ट मतलब बी के मरते ही उसका इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। अब बी के मरने से पहले पहले अगर सी ने ग्रेजुएशन कर ली तो, तो ठीक है, उसको vested interest मिल जाएगा। लेकिन इन केस बी मर गया और तब तक सी ने ग्रेजुएशन नहीं करी तो अब इसका चांस गया, अब ये प्रॉपर्टी वापस ए को रिवर्ट हो जाएगी। और उसके बाद सेक्शन 24 बोलता है transfer to such of certain person surviving at some period not specified. ये तो बहुत ही सिंपल सी बात बताता है। ये बोलता है कि भैया अगर ऐसी कोई कंडीशन रखी है कि एक पीरियड ऑफ टाइम में जो सर्वाइव कर रहा होगा उस उसको प्रॉपर्टी मिल जाएगी। मान लो ए बी को प्रॉपर्टी ट्रांसफर करता है, ये ऑफिशियल bare act का इलस्ट्रेशन है। ए बी को प्रॉपर्टी ट्रांसफर करता है फॉर लाइफ, लाइफ इंटरेस्ट इसका क्रिएट कर रहा है और बोल रहा है कि जब बी मर जाएगा तो सी और डी में इक्वली प्रॉपर्टी डिवाइड हो जाएगी। लेकिन मान लो सी और डी में से डी मर जाता है बी के मरने से पहले ही और उसके बाद बी मरता है तो सिर्फ सी को पूरी प्रॉपर्टी मिल जाएगी। अगर बी मरता है जब सी और डी दोनों जिंदा हैं तो सी और डी को इक्वली बढ़ जाएगी जैसा डिसाइड किया था। तो सिर्फ ऐसा बोला है कि बी के पास लाइफ इंटरेस्ट और सी और डी में डिवाइड हो जाएगी और उनमें से एक जना पहले मर जाता है, तो ऐसा नहीं है कि पूरा ट्रांजैक्शन ही कैंसिल हो जाएगा, जो सर्वाइविंग मेंबर है उसको मिल जाएगी प्रॉपर्टी। तो ये काफी स्पेसिफिक सी तीन सिचुएशंस थी जो इन्होंने सेक्शन में डिस्क्राइब कर दी। इलस्ट्रेशन देके भी ये क्लियर हो सकता था, लेकिन ठीक है। तो यहाँ पे अपना कंप्लीट हो रहा है vested and contingent interest. लेकिन देखो इतना वीडियो देख लिया तो अभी एकदम से बंद करने की जल्दी मत लगाओ, लाइक कर दो और कमेंट कर दो यूट्यूब एल्गोरिथम के लिए, और ताकि तुम्हारे भाई का चैनल ज़्यादा प्रमोट हो, ज़्यादा जल्दी ग्रो हो। और अगर जुडिशरी की तैयारी कर रहे हो तो YG Law का A to Z ultimate course of transfer of property act है। अगर जुडिशरी के स्टूडेंट हो तो ये कोर्स ले लो, इसमें तुम्हें थाली में सब कुछ मिल जाएगा, नोट्स, वीडियो, एमसीक्यू, सब कुछ, डाउट सॉल्विंग, सब कुछ। तो उसका लिंक यहाँ पे आ जाएगा, वो देख लेना। और फिर अगर सिर्फ कॉलेज के लिए पढ़ रहे हो, जुडिशरी वुडिशरी की तैयारी नहीं कर रहे, इन डेप्थ नहीं पढ़ना, बस कॉलेज के एग्जाम पर्पस है, तो मेरी TPA की फ्री प्लेलिस्ट है कॉलेज वालों के लिए, उनके लिए इनफ है, वो यहाँ पे आ जाएगी, वो देख लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, bye bye, tata, take care.